श्री और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि बच्चों पर भी पढ़ाई संबंधित नज़र लगती है। आपके बच्चों की पढ़ाई भी नज़र से प्रभावित होती है, चाहे आप इसे माने ना माने। मित्रों, हमारे जीवन की हर बात नज़र से प्रभावित होती है। कई बार ऐसा होता है ना, बहुत से बच्चे मेधावी होते हैं, पढ़ाई की तरफ बहुत रुझान होता है उनका, अचानक से वो पढ़ाई से कटने लगते हैं, उनको किताबें खाने को दौड़ती हैं, उनका मन उदासीन रहने लगता है, उनको घूमने फिरने की, खाने पीने की इच्छा होती है, लेकिन जब भी पढ़ने को बोलो तो वो पढ़ाई से जी चुराते हैं। तो ऐसा क्या उपाय करें जिससे कि पढ़ाई संबंधी ये नज़र उतरे और बाधा दूर हो? इसके लिए मैं आपको कुछ उपाय आज बताने जा रही हूँ। सबसे पहले तो जिस व्यक्ति पर आपको ये आशंका है कि वो व्यक्ति आपके बच्चों को पढ़ाई संबंधी टोक लगा के गया है या गई है, उसको अपने घर पे बुला के खाना खिलाएँ सबसे पहले तो। इसके अलावा उस व्यक्ति का आशीर्वाद भरा हाथ बच्चे के सिर पर फिराएँ। ऐसा करें, ऐसा करने से नज़र बाधा ज़रूर उतरेगी। इसके अलावा जो पठन या पाठ्य सामग्री है बच्चे की, जो पुरानी पड़ी हुई है या कॉपी किताब कुछ आपके पास पड़े हुए हैं या नहीं भी हैं, तो कोई भी पाठ्य सामग्री, पुस्तकें, कॉपी, पेन, पेंसिल वगैरह किसी नीडी बच्चे को ज़रूर देवें। या फिर आप किसी भी ऐसे बच्चे को जो कि आर्थिक रूप से समृद्ध नहीं है, उन बच्चों की आप स्कूल की फ़ीस जमा कराएँ। ऐसा करने से आपके बच्चे पर नज़र उतरेगी। अब जो लोग आर्थिक रूप से संपन्न नहीं हैं और वो ऐसा कुछ भी उपाय नहीं कर सकते हैं, तो इसका एक उपाय मैं कारगर बता रही हूँ कि एक तो आपके घर के वास्तु दोष को सही करिए, मतलब घर में सामान्य जो साफ़ सफाई है उससे थोड़ी अधिक साफ़ सफाई रखें, मतलब घर में गंदगी का नामो निशान नहीं होना चाहिए। आपके घर के ईशान कोण में भगवान श्री गणेश और माँ सरस्वती का चित्र जरूर रखें और बच्चे से विधिवत उनकी पूजा करवाएं। रेगुलर यदि लड़का है तो हनुमान जी के मंदिर जाकर वो पूजा करे और अगर लड़की है तो माँ दुर्गा की उपासना कराएं उससे और मंत्रों का जाप भी करवाएं। ऐसा करने से बच्चों को नज़र नहीं लगेगी। इसके अलावा एक काम और करें, लगातार सात रविवार आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करवाएं और बच्चों से सूर्यदेव को जल अर्पित करवाएं। ऐसा करने से भी नज़र बाधा और नज़र टोक का निवारण होता है। इसके अलावा राई और नमक लेकर बच्चे के जिसको बोलते हैं सिर से लेके पैर तक क्लॉकवाइज उसारिए और फिर उसको किसी गंदी नाली में बहा दीजिए या किसी चौराहे पर डाल दीजिए। ऐसा करने से भी नज़र बाधा समाप्त होती है। नींबू से भी आप बच्चे को नज़र उतार सकते हैं। नींबू लेकर ग्यारह बार सिर से लेके पैर तक उसारिए बच्चों। उसारने से मतलब है राउंड आप उसको घुमाइए। इसके बाद उस नींबू के चार टुकड़े करिए और चारों दिशाओं में फेंक दीजिए। ऐसा करने से भी नज़र बाधा समाप्त होती है। इसके अलावा यदि किसी जाने अनजाने आपका किसी किसी का आप किसी के प्रति आपने कुछ बोल दिया है, नकारात्मक टिप्पणी कर दी है और आपको आशंका है कि उन उन्होंने ही बच्चे पर नज़र लगाई है, तो उनसे भी क्षमा याचना करें, किसी से भी गलत व्यवहार ना करें। ऐसा करने से बच्चे पर जो भी नज़र लगी होगी वो दूर होगी। इसके अलावा बच्चे को खाने के लिए पौष्टिक चीज़ें देवें, बच्चे के सामने कोई भी नेगेटिव बात ना करें, बच्चे को अच्छे कार्यक्रम अगर वो टीवी वगैरह देखता है तो देखने के लिए प्रेरित करें, अच्छी पुस्तकें पढ़ने के लिए प्रेरित करें और आपका स्वयं का जो आचरण और चारित्रिक मानदंड ऊंचा होना चाहिए, ये देखकर बच्चा प्रेरित होगा और उसमें आत्मविश्वास अधिक होगा, संभावना बढ़ेगी। आत्मविश्वास यदि किसी कारण से कम हो गया है तो।
आत्मविश्वास जब किसी व्यक्ति में होता है, किसी बच्चे में होता है, तो फिर उसको नज़र बाधा बहुत अधिक समय तक प्रभावी नहीं हो सकती है। तो ये सारे उपाय आप करके देखिएगा, इससे आपको बहुत लाभ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।